हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल marine world में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि H D F C life Sanchay plus plan क्या है और इससे जुड़ी सारी जानकारी मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको H D F C life Sanchay plus plan क्या है, H D F C life Sanchay plus plan के क्या क्या फीचर्स हैं, इस प्लान के क्या क्या बेनिफिट्स हैं, इसके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटीज़ हैं, यानी कि क्या क्या पात्रताएं हैं, H D F C life Sanchay plus plan के लिए ज़रूरी Documents कौन कौन से हैं, इस प्लान की Premium कितनी है और H D F C life Sanchay plus plan को कैसे खरीदें, इन सभी बातों को आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों H D F C life Sanchay plus plan एक non participating non linked saving insurance plan है। दोस्तों ये प्लान लाइफ कवरेज के साथ सेविंग करने का भी आपको ऑप्शन देता है। दोस्तों इसमें आप गारंटीड रेगुलर इनकम का बेनिफिट प्राप्त करते हैं। दोस्तों H D F C life Sanchay plus plan आपको चार ऑप्शंस में उपलब्ध होता है: guaranteed maturity plan, guaranteed income plan, life long income plan और लॉन्ग टर्म इनकम प्लान। दोस्तों गारंटीड गारंटीड मैच्योरिटी प्लान में आपको पॉलिसी अवधि के अंत में एक मुश्त आपको गारंटीड मैच्योरिटी बेनिफिट दी जाती है। दोस्तों गारंटीड इनकम प्लान में आपको दस या बारह साल की फिक्स्ड अवधि के लिए आपको गारंटीड रेगुलर इनकम दी जाती है। दोस्तों लाइफ लॉन्ग इनकम प्लान में आपको निन्यानवे साल की उम्र तक आपको गारंटीड रेगुलर इनकम का बेनिफिट दिया जाता है। दोस्तों इसमें पेमेंट की अवधि के अंत में Premium की वापसी कर दी जाती है। दोस्तों लॉन्ग टर्म इनकम प्लान में आपको पच्चीस या तीस साल की लंबी अवधि के लिए रेगुलर इनकम की गारंटी आपको दी जाती है। दोस्तों पेमेंट की अवधि के अंत में इसमें Premium की वापसी कर दी जाती है। दोस्तों बात करें H D F C life Sanchay plus plan के फीचर्स की, तो दोस्तों इसमें एक मुश्त या रेगुलर इनकम के रूप में आपको गारंटीड इनकम का बेनिफिट आपको प्राप्त होता है। दोस्तों इसमें निन्यानवे साल की उम्र तक आपको गारंटीड इनकम का बेनिफिट प्राप्त होता है। दोस्तों इसमें पच्चीस से तीस साल की फिक्स्ड ड्यूरेशन के लिए आपको गारंटीड इनकम का बेनिफिट मिलता है। दोस्तों इसमें टैक्स लॉ के अनुसार आपको टैक्स में छूट का भी आपको बेनिफिट मिलता है। दोस्तों इसमें पेमेंट की अवधि के अंत में पे किए गए पूरे Premium को आपको वापस कर दिया जाता है। दोस्तों इसमें एक्स्ट्रा Premium के पेमेंट पर राइडर जोड़ने के ऑप्शन के साथ अपनी सिक्योरिटी कवरेज को बढ़ाने की सुविधा मिलती है, जैसे कि H D F C life income benefit on accidental disability rider, H D F C life critical illness plus rider और H D F C life protect plus rider. दोस्तों बात करें H D F C life Sanchay plus plan के बेनिफिट्स की, तो दोस्तों इसमें आपको मैच्योरिटी बेनिफिट मिलती है। दोस्तों H D F C life Sanchay plus plan में आपको पॉलिसी अवधि की समाप्ति पर मैच्योरिटी बेनिफिट का आपको लाभ दिया जाता है। दोस्तों पॉलिसी अवधि की समाप्ति पर मिलने वाला मैच्योरिटी बेनिफिट आपके द्वारा चुने गए प्लान पर निर्भर करता है।
दोस्तों, आप H D F C life Sanchay plus के चार प्लान ऑप्शंस में से जिस भी प्लान का आप सिलेक्शन करते हैं आपको उसके अनुसार मैच्योरिटी बेनिफिट प्रोवाइड की जाती है। दोस्तों, H D F C life Sanchay plus plan में आपको डेथ बेनिफिट भी मिलता है। दोस्तों, H D F C life Sanchay plus plan में अगर पॉलिसी अवधि के दौरान इंश्योर्ड व्यक्ति की अगर अचानक डेथ हो जाती है तो इस मामले में इंश्योर्ड व्यक्ति के द्वारा नॉमिनेटेड व्यक्ति को डेथ बेनिफिट के रूप में इंश्योरेंस की अमाउंट प्रोवाइड की जाती है। दोस्तों, डेथ बेनिफिट के रूप में मिलने वाली इंश्योरेंस की amount H D F C life Sanchay plus plan के ऑप्शन के ऊपर निर्भर करती है। आपको आपको प्लान ऑप्शन के अनुसार ही डेथ बेनिफिट प्रोवाइड किया जाता है। दोस्तों, H D F C life Sanchay plus plan में आपको टैक्स बेनिफिट भी प्रोवाइड की जाती है। दोस्तों, H D F C life Sanchay plus plan में आपको टैक्स बेनिफिट का आपको लाभ दिया जाता है। दोस्तों, इसमें आप पेमेंट की आपके द्वारा पेमेंट किए जाने वाले प्रीमियम और मिलने वाले मैच्योरिटी बेनिफिट पर टैक्स आपको आप टैक्स बेनिफिट प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, आपको इनकम टैक्स की एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन की धारा एटी सी के तहत पे किए गए प्रीमियम और मिलने वाले मैच्योरिटी बेनिफिट पर इनकम टैक्स की एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन की धारा टेन डी के तहत आप टैक्स में छूट के लिए एलिजिबल होते हैं। दोस्तों, H D F C life Sanchay plus plan के लिए एलिजिबिलिटीज़ की बात करें यानी कि पात्रताओं की बात करें तो दोस्तों इसमें एंट्री एज की बात करें तो दोस्तों इसमें गारंटीड इनकम प्लान में मिनिमम एंट्री एज पाँच साल है और मैक्सिमम साठ साल है। दोस्तों, इसमें गारंटीड मैच्योरिटी प्लान में एंट्री की मिनिमम एज पाँच साल है और मैक्सिमम साठ साल है। दोस्तों, इसमें लाइफ लॉन्ग इनकम प्लान में एंट्री की मिनिमम एज पचास साल है और मैक्सिमम एज साठ साल है। दोस्तों, वहीं लॉन्ग टर्म इनकम प्लान की बात करें तो इसमें एंट्री की मिनिमम एज पाँच साल है और मैक्सिमम साठ साल है। दोस्तों, वहीं एज एट मैच्योरिटी की बात करें यानी कि मैच्योरिटी के समय एज कितनी होनी चाहिए तो दोस्तों इसमें गारंटीड इनकम प्लान में मिनिमम एज एट मैच्योरिटी अठारह साल है और maximum age at maturity seventy three years है, तिहत्तर साल है। दोस्तों, वहीं गारंटीड मैच्योरिटी प्लान की बात करें तो इसमें मिनिमम एज एट मैच्योरिटी अठारह साल है और मैक्सिमम अस्सी साल है। दोस्तों, वहीं लाइफ लॉन्ग इनकम प्लान की बात करें तो इसमें मिनिमम एज एट मैच्योरिटी छप्पन साल है और मैक्सिमम एज है सेवेंटी वन ईयर्स, इकहत्तर साल। दोस्तों, वहीं लॉन्ग टर्म इनकम प्लान की बात करें तो इसमें मिनिमम एज अठारह साल है और मैक्सिमम सेवेंटी वन ईयर्स, इकहत्तर साल है। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को H D F C life Sanchay plus plan खरीदने के लिए ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स के बारे में डिटेल में बता देता हूँ। दोस्तों, इसके लिए आपके एप्लीकेशन फॉर्म जो कि आपके द्वारा अच्छे तरीके से भरा हुआ होना चाहिए और इस पे एक आपका कलर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चिपका हुआ होना चाहिए, इसकी ज़रूरत होगी। इसके अलावा आपके मेडिकल रिपोर्ट की ज़रूरत होगी।
दोस्तों इसके अलावा आपके आईडी प्रूफ की ज़रूरत होगी। दोस्तों आप आईडी प्रूफ के तौर पर आप अपना Aadhaar card, voter I D card, passport, driving licence इनमें से किसी एक की कॉपी दे सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा आपके एड्रेस प्रूफ की ज़रूरत होगी। दोस्तों आप एड्रेस प्रूफ के तौर पर आप अपना Aadhaar card, voter I D card, passport, utility bill, driving licence इनमें से किसी एक की कॉपी दे सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा आपके एज प्रूफ की ज़रूरत होगी। आप एज प्रूफ के तौर पर आप अपना बर्थ सर्टिफिकेट या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या स्कूल या कॉलेज के सर्टिफिकेट इनमें से किसी एक की कॉपी आपको दे सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा आपके इनकम प्रूफ की ज़रूरत होगी। आप इनकम प्रूफ के तौर पर आप अपना I T return की कॉपी या फिर बैंक स्टेटमेंट की डिटेल आप दे सकते हैं। दोस्तों H D F C life Sanchay plus plan के Premium की बात करें तो दोस्तों इसमें मिनिमम इंस्टॉलमेंट Premium की बात करें तो दोस्तों इसमें अगर आप एनुअली Premium पे करना चाहते हैं तो ये तीस हज़ार रुपये सालाना है। दोस्तों अगर आप ये हाफ ईयरली पे करना चाहते हैं तो ये पंद्रह हज़ार रुपये है और क्वार्टरली अगर पे करना चाहते हैं तो पर क्वार्टर साढ़े सात हज़ार रुपये है और अगर आप मंथली पे करना चाहते हैं तो ये ढाई हज़ार रुपये है। दोस्तों इसमें इस प्लान में मैक्सिमम इंस्टॉलमेंट Premium की बात करें तो इसकी मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। दोस्तों अगर आप एक ऐसे इंश्योरेंस प्लान की खोज कर रहे हैं जिसमें आप लाइफ कवरेज प्राप्त करने के साथ साथ सेविंग प्लान का भी आप बेनिफिट प्राप्त कर सके तो आप H D F C life Sanchay plus plan के साथ आप जा सकते हैं। दोस्तों इसमें आपको गारंटीड इनकम का बेनिफिट प्रोवाइड किया जाता है। दोस्तों ये प्लान आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यमों में उपलब्ध है। दोस्तों अगर आप इसे आप इसे ऑनलाइन माध्यम से खरीदना चाहते हैं तो आप इसे H D F C life की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप आसान से आप स्टेप्स को फॉलो करके आप इस प्लान को कुछ ही मिनटों में आप खरीद सकते हैं। दोस्तों ऑफलाइन मोड से खरीदने के लिए आप H D F C bank की नज़दीकी ब्रांच में जाकर या फिर आप इंश्योरेंस एजेंट के माध्यम से भी इस इंश्योरेंस प्लान को खरीद सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि H D F C life Sanchay plus plan क्या है और इसके बारे में मैंने आप लोगों को आज के इस वीडियो में डिटेल से बताया है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंड के साथ इसे जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।